Hello guys, welcome to our channel my best medicine review. दोस्तों, आज हम लोग एक न्यू मेडिसिन के बारे में बात करेंगे जो बहुत ही पॉपुलर है, इस स्पेशली constipation के लिए, कब्ज के लिए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दें, ताकि इस तरह की वीडियोस आपको जब भी मैं अपलोड करूँ आपको सबसे पहले मिले और आगे भी मिलता रहे और मेरा भी मोटिवेशन बना रहे। तो दोस्तों, समय ना बर्बाद करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का जो वीडियो है Softovac मेडिसिन के बारे में है। Softovac एक आयुर्वेदिक जिसको बोलते हैं पाउडर है या चूर्ण जिसको बोल सकते हैं, जो ल्यू ल्यूपिन फार्मा के द्वारा बनाई जाती है। और इसकी जो एमआरपी है हंड्रेड ग्राम की, जो कि डब्बे में आती है, कंटेनर में आती है, वन थर्टी फाइव रुपीज़ है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इसके बेनिफिट की बात करें। इसका जो सबसे पहला बेनिफिट है, अगर आपको constipation की कोई प्रॉब्लम है, आपको कब्ज की समस्या है, पेट साफ़ नहीं होता, बार बार आप इससे परेशान होते हैं, तब आप इस Softovac मेडिसिन को ले सकते हैं, पाउडर को ले सकते हैं। अगर आपको पेट में जलन है, एसिडिटी की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा खट्टी डकारी आ रही है, बदहजमी की प्रॉब्लम है, ठीक है, तब आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। और क्या होता है, कभी-कभी खाना खाने के तुरंत बाद या, या ऐसे आपको पेट में एसिडिटी बनने लगती है, गैस बनने लगता है, पेट फूलता है, तब भी आप इस Softovac को, पाउडर को ले सकते हैं। यह आपके पाचन तंत्र को स्ट्रॉन्ग बनाता है और ये Softovac जो है एक hundred percent natural ayurvedic medicine है, इसके ज़्यादा कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और यह कोई भी केमिस्ट शॉप में, फार्मेसी में इजीली अवेलेबल है। और, और एक बात मैं आपको बता दूं, अगर किसी को बवासीर सिर की प्रॉब्लम है, पा, पाइल्स की प्रॉब्लम है, तब भी आप इसको ले सकते हैं और इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसका फ्लेवर नॉर्मल और शुगर फ्री दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल है। जो एक आपको जो भी पसंद है आप इसको ले सकते हैं। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है, ऐसा नहीं कि कभी-कभी कुछ मेडिसिन टेस्ट अच्छा नहीं होता, जिसको लेने के बाद वो वॉमिटिंग वॉमिटिंग सी फीलिंग होती है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और आपको जो भी फ्लेवर पसंद है आप इसको ले सकते हो। दो फ्लेवर में अवेलेबल है, एक शुगर फ्री है और एक शुगर कंटेनर है, मतलब जिसमें शुगर मिला हुआ, ठीक है। और इसको कब लेना चाहिए, इसका यूजेस क्या है, मैं आपको बता दूँ। रात को खाना खाने के बाद, मतलब सोने से पहले आधा घंटे के पहले, पंद्रह मिनट पहले आप इसको ले सकते हैं। और एडल्ट को एक से दो चम्मच, इसके अंदर ही एक चम्मच कंटेनर अवेलेबल है, आप उस एक एक या दो चम्मच ले सकते हैं गुनगुने पानी के साथ, एक गिलास गुनगुने पानी के साथ, या फिर ठंडे पानी से भी ले सकते हैं। अगर बच्चे ले रहे छः से बारह साल के बच्चे, तब आप उनको आधा चम्मच दे गुनगुने पानी के साथ रात को सोने से पहले। अगर छः साल से छोटे बच्चे तो उनको बिल्कुल ना दें। प्रेगनेंसी के टाइम भी कभी-कभी क्या होता है, प्रेगनेंसी में भी आप इसको ले सकते हैं। प्रेगनेंसी के टाइम भी कभी-कभी पेट जल्दी साफ़ नहीं होती है, ठीक है, constipation की प्रॉब्लम बना रहता है, तब भी आप इसको ले सकते हैं। हालांकि मेरी एडवाइस है आप डॉक्टर से भी एक बार परामर्श ज़रूर कर लें, क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम बहुत ज़्यादा दवाई पहले से चल रही होती है, ठीक है, तो प्रेगनेंसी के टाइम भी आप ले सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं ले सकते हैं। ये एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है, इसकी साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है। हालांकि थोड़े बहुत जो साइड इफ़ेक्ट जैसे मैं आपको बता दूँ, आइज़ रेड होना, इचिंग, आँखों में जलन होना, राइट, या फिर आपको आ, नाक बहना या इस तरह से सर्दी हो जाना, राइट, स्किन रैशेस होना, थोड़े बहुत इस तरह के प्रॉब्लम हो सकती है।
अगर मैं इसकी इंग्रेडिएंट्स की बात करूँ, इसकी मेन इंग्रेडिएंट्स सभी आयुर्वेदिक चीज़ें हैं, जैसे Isabgol हो गया, Saunf हो गया, Harad हो गया, जो कि आप स्किन में देख सकते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो Softovac के बारे में। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, अच्छे रहिए और इंतज़ार कीजिए नेक्स्ट वीडियो का। धन्यवाद।